What's up everyone welcome back to the channel दोस्तों, आज के वीडियो में Cubelelo Drift को अच्छे से हम सेटअप करेंगे tension lubrication adjustments करेंगे इसको एंड इसके परफॉर्मेंस को जितना हो सके एनहेंस करने की कोशिश करेंगे एकदम स्मूथ एंड फास्ट एंड अगर आप बिगिनर है या फिर इंटरमीडिएट है या फिर बिगिनर एडवांस लेवल के भी है आप तो भी ये क्यूब आपको बहुत अच्छा आपकी हेल्प कर सकता है स्पीड सॉल्व करने में। तो अच्छे से आज हम इसको सेटअप करना सीखेंगे। तो चलिए आज के वीडियो को स्टार्ट कर दें। एंड हाँ मैं ये भी आपको बताऊँगा कि आपका जो लेवल है उसके हिसाब से कौन से नंबर का आपको tension सेट करना है, ये भी मैं आपको बताऊँगा। तो पहले आपको कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, दो टिश्यू पेपर्स की ज़रूरत पड़ेगी एंड drift Lubricant या फिर कोई भी Lubricant अगर आपके पास drift Lubricant नहीं है तो एक मिनी स्क्रू ड्राइवर या फिर कोई और आपका घर में अगर कोई और स्क्रू ड्राइवर है तो ये R S three M twenty twenty का है तो मैं यूज़ कर रहा हूँ। एंड अगर आपका Cubelelo Drift बहुत गंदा है अंदर से तो एक टूथब्रश की ज़रूरत आपको पड़ेगी। वो कैसे मैं आपको आगे बताऊँगा। अच्छा और एक इंपॉर्टेंट बात, देखो भाई Cubelelo Drift ऐसा क्यूब है जो बहुत लोगों का फेवरेट है। आप अमेज़न पे रिव्यूज़ भी देख सकते हैं। ऑलमोस्ट दस हज़ार से ज़्यादा four point five star rating है इस क्यूब की। बहुत लोगों का मन पसंदीदा क्यूब है। अभी इस क्यूब का प्राइस अमेज़न पे एक सौ अट्ठारह रुपये चल रहा है, ठीक है ना? एक सौ अट्ठारह रुपये अमेज़न पे इस क्यूब का प्राइस चल रहा है। एंड अगर अमेज़न पे आपको पता है चालीस रुपए डिलीवरी के होते हैं तो वन फिफ्टी एट रुपीज़ तक ये क्यूब आपको रिसीव होगा। एंड बात करें अगर drift Lubricant की तो वन नाइनटी नाइन रुपीज़ इसका प्राइस है। एंड डिलीवरी के साथ टू फोर्टी रुपीज़ में आपको एक रिसीव होगा Lubricant अगर आप इसको अलग से खरीदेंगे तो। बट अगर आप कॉम्बो खरीदेंगे Cubelelo drift cube and इसके Lubricant का तो सिर्फ़ टू हंड्रेड एंड ट्वेंटी रुपीज़ में आपको ये दोनों रिसीव हो जाएँगे। टू सिक्सटी रुपीज़ में आपको ये दोनों प्रोडक्ट रिसीव हो जाएँगे Cubelelo का drift एंड drift Lubricant. तो I think ये one of the best combos है अमेज़न पे। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे डाल दूँगा, एक ही लिंक डालूँगा सिर्फ़ इसके कॉम्बो का। वो वहाँ से अगर आप इसको चाहे तो परचेज कर सकते हैं। बहुत अच्छा डील है, बहुत अच्छा ऑफ़र है, इसको मिस मत करिए खत्म होने से पहले। एंड इस ये drift Lubricant आपको पता है कि पाँच छह क्यूब अब तक मैंने लुब्रिकेट कर लिया, बहुत थोड़ा कम हुआ है, बहुत अच्छे क्वालिटी का Lubricant भी है, इसीलिए आपको मिस नहीं करना है। एंड एज यूजुअल ये सब चीज़ें मैंने आपको बता दिया, ये आपको रखना है एंड इसके बाद हमको प्रोसेस स्टार्ट करना है। तो सबसे पहले तो हम हमारे क्यूब को कंप्लीटली खोल लेंगे, सेंटर कैप्स ओपन करेंगे, इसके बाद हम कंप्लीट पूरे क्यूब को खोल लेंगे। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं कंप्लीट क्यूब को हमने ओपन कर लिया। स्प्रिंग्स को आपको अलग रखना है ताकि आपस में अगर ये मिल जाए तो फिर मिक्स हो जाएँगे एंड बहुत इनको सेपरेट करना मुश्किल हो जाएगा। एंड एक टिश्यू पेपर को आपको हमेशा अलग रखना है, इसको लास्ट में यूज करना है, वो उसके बारे में हम बात करेंगे। एंड आप देख सकते हैं कंप्लीट क्यूब को मैंने खोल लिया, कुछ कुछ आप डर्ट देख सकते हैं मेरे हाथ पे लगा हुआ है। अब इसी टिश्यू पेपर के बैक साइड से हम पहले तो अपने फिंगर्स को क्लीन कर लेंगे अच्छे से एंड इसके बाद हम पूरे क्यूब को क्लीन करेंगे। अब क्योंकि इस क्यूब पे मैंने कभी कोई होम बेस्ड Lubricant ट्राई नहीं किया लाइक कोकोनट ऑयल वगैरह, वैसलीन, इसीलिए आप देख सकते हैं ज्यादा गंदा नहीं हुआ है मेरा Cubelelo Drift. एंड अगर आपने कोई होम बेस्ड Lubricant यूज किया होगा तो ये ये पार्ट्स पे जिधर मैं अभी बता रहा हूँ टूथब्रश से ये पार्ट पे ब्लैक कलर का डर्ट फॉर्म होगा। एंड अगर वैसा होता है तो आपको जस्ट सिंपली टूथब्रश से इस तरीके से क्लीन करना है पोलाइटली एंड वो निकल के नीचे गिर जाएगा, ठीक है? एंड हर तरफ आपको इसी तरीके से क्लीन करना है, अगर ब्लैक डर्ट हो तो। नहीं है तो जस्ट हम यही यही वाले टिश्यू पेपर से एक एक पीस को अच्छी तरीके से क्लीन कर लेंगे इस तरीके से, ठीक है ना? क्योंकि अभी इसमें सिलिकॉन ऑयल ही डाला था मैंने, ज़्यादा गंदा नहीं हुआ है। तो चलिए पूरे हम ए टू जेड हम इसी तरीके से, ये लाइक कोर का पीस है, इसके भी आप पीछे के साइड्स पे इस तरीके से क्लीन करेंगे एंड अच्छी तरीके से आपको पूरे ए टू जेड क्लीन कर लेना है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं कंप्लीट ए टू जेड हमने क्लीन कर लिया। ये रहा टिश्यू पेपर जिसे हमने क्लीन किया, कंप्लीट क्लीन हो गया। अब हमको चलना है adjustment की तरफ, आई मीन असेंबल की तरफ हमको अब जाना है। तो सबसे पहले हम ये वाला जो हमारा कोर है Cubelelo Drift का, इसको लेंगे अपने लेफ्ट हैंड में एंड कोर के ऊपर का पीस लेंगे, इसके अंदर एक स्प्रिंग डालेंगे एंड फिर इसके अंदर एक स्क्रू डालेंगे इस तरीके से एंड इसको पहले प्रेस करेंगे थोड़ा सा एंड इसके बाद कोर के अंदर इस तरीके से फिट करके जस्ट एक बार एंड दो बार, सिर्फ दो बार टर्न करेंगे। Cubelelo का ड्रिफ्ट का कोर बहुत अच्छे क्वालिटी का है, जिसकी वजह से तीन चार बार आपको टर्न करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ दो बार में ये अच्छे से फर्मली फिक्स हो जाएगा। एंड आपको रिमेनिंग पांच साइड भी ऐसा ही करना है। एंड और एक इंपॉर्टेंट बात जो आपको याद रखना है, सिर्फ दो बार आपको करना है, दो बार से ज्यादा नहीं करना है, क्योंकि Cubelelo Drift के जो कॉर्नर पीसेस है ना, ये थोड़े लंबे होते हैं, तो अगर आप ज्यादा आपने इसको टाइट कर दिया तो फिर ये पीसेस फिक्स नहीं होंगे अच्छे से, तो दो बार बहुत अच्छा होता है इसी तरीके से। एंड अगर आपको हाथ से टर्न करने में दिक्कत आ रही है तो सिंपल आप इस तरीके से पहले प्रेस करेंगे, ठीक है, इसके अंदर यूं रखेंगे। एंड अगर आपको हाथ से टर्न करने नहीं आ रहा है तो सिंपली स्क्रू ड्राइवर से एक दो इस तरीके से भी आप कर सकते हैं। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं कंप्लीट कोर को हमने फिक्स कर लिया। एंड इसके बाद हमको lubrication के प्रोसेस की तरफ जाना है। सिंपली ये वाले पार्ट पे, ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ जिधर मैं बताऊंगा टिप से स्क्रू ड्राइवर के ये वाले पार्ट पे आपको एक छोटा सा drop of drift lubricant add करना है। एंड क्योंकि आप इसका नोजल देख सकते हैं बहुत बारीक है तो आसानी से हम ऐड कर सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से मैंने ऐड कर लिया। एंड रिमेनिंग फाइव साइड्स भी आपको इसी तरीके से ऐड करना है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने Lubricant ऐड कर लिया। अब इसके बाद आपको फर्स्ट लेयर असेंबल करने की तरफ जाना है। तो पहले आपको फर्स्ट लेयर अच्छे से असेंबल कर लेना है। असेंबल करने में बहुत से लोगों को प्रॉब्लम हो सकती है, इसीलिए एक टिप दूंगा, पहले दो एडजस्ट आपको इस तरीके से असेंबल कर लेना है, इसके बाद आपको नीचे रखकर असेंबल करना है, ठीक है, जिससे फिर आपकी मेहनत बेकार ना हो एंड फिर आपको बार बार असेंबल करना ना पड़े। एंड नीचे रख के आपको इस तरीके से तीन उंगलियों से अपने पकड़ते हुए इस तरीके से स्लाइड करते हुए आपको असेंबल करना है। यहाँ आप देख सकते हैं। एंड लास्ट वाले पीस को भी हम इसी तरीके से असेंबल करेंगे। एंड आप देख सकते हैं पहले आपको प्लस की तरह असेंबल करना है एंड इसके बाद आपको कॉर्नर पीसेस ऐड करना है। फर्स्ट लेयर हमने असेंबल कर लिया। कॉर्नर पीसेस के टिप के ऊपर एक छोटा सा ड्रॉप ऑफ सिलिकॉन ऑयल आपको ऐड करना है चारों तरफ। एंड ये ऐड करने के बाद सिर्फ यहाँ नहीं, ऊपर के पार्ट पे भी हम ऐड करेंगे यहाँ पर। एंड सिर्फ यहाँ पर ऐड नहीं करेंगे, ये वाले पार्ट पर भी ऐड करेंगे।
एंड पूरे चारों साइड्स हम ऐड करेंगे इस तरीके से, ठीक है? एंड ये वाले पीसेस को भी हम इस तरीके से टर्न करके ऑपोजिट साइड्स भी हम ऐड कर लेंगे। क्योंकि ये वैसे मैं बता दूँ आपको, मैं दूसरे क्यूब्स के साथ ये नहीं करता, बट क्योंकि Cubelelo Drift थोड़ा सा रफ है बाई नेचर एंड इस, इसका कॉर्नर कटिंग भी उतना खास नहीं है, तो इसीलिए सिर्फ Cubelelo Drift के लिए मैं थोड़ा एक्स्ट्रा Lubricant ऐड करूंगा। एंड आप देख सकते हैं अच्छा खासा Lubricant हमने ऐड कर लिया। एंड इसके बाद आपको एच पीसेस असेंबल करना है। एच पीसेस असेंबल करने के बाद एच पीसेस के टिप पे भी बहुत छोटा सा ड्रॉप ऑफ सिलिकॉन ऑयल आपको ऐड करना है इस तरीके से। एंड इसके बाद फाइनली आपको लास्ट लेयर भी आपका असेंबल कर लेना है। एंड यहाँ हमारा lubrication का प्रोसेस एंड हुआ, इसीलिए हम Cubelelo Drift का हम उसका ढक्कन वापस लगा देंगे। एंड जस्ट आपको फाइनल लेयर असेंबल करना है। फाइनल लेयर असेंबल करने में एक टिप दूंगा मैं आपको, अगर आप Cubelelo Drift का फाइनल लेयर असेंबल कर रहे हैं तो आपको पहले कॉर्नर पीसेस अपने फिक्स करने हैं, ठीक है। एज पीसेस नहीं करना है आपको, फर्स्ट कॉर्नर पीसेस करना है, क्योंकि इसके कॉर्नर पीसेस थोड़े लंबे होते हैं, जिससे अगर आप पहले एज पीसेस फिक्स करेंगे तो आपको कॉर्नर पीसेस असेंबल करने में बहुत डिफिकल्टी होगी। इसके बाद आपको एज पीसेस फाइनली असेंबल कर देना है। एंड यहाँ फाइनली लास्ट लेयर भी हमने असेंबल कर लिया। अब आती है सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है tension. अब tension कितने का सेट करना है, तो अगर आप एक इंटरमीडिएट cuber है, यानी अगर आपका एवरेज 20 टू 25 सेकेंड्स या फिर 30 सेकेंड्स के अराउंड भी अगर आपका एवरेज आता है तो आपको 12 का tension सेट करना है, ठीक है। मतलब जो शुरू में हमने दो बार किया था जो कोर असेंबल करने के टाइम पे, उसको छोड़ के और 12 टाइम्स क्लॉकवाइज, जैसा कि एक, दो, बारह। एंड यहाँ देख सकते हैं इस तरीके से अगर आप इंटरमीडिएट cuber है। बट अगर आप एक बिगिनर cuber है, आपका एवरेज 150 सेकंड या फिर 1 मिनट के अराउंड आता है, तो आपको 14 करना है। अब जैसा मैंने 12 किया और दो बार आपको क्लॉकवाइज रोटेट कर लेना है इसको। मैं तो इसको 12 पे ही रखूंगा एंड बाकी के साइड्स मैंने कर लिया ऑलरेडी। एंड इसके बाद आपको फाइनली सेंटर कैप्स असेंबल कर देना है। एंड अच्छा, इसमें आपको थोड़ा सा ढीला दिखेगा क्यूब, बट tension की बात नहीं है। आप इसको अगर कोशिश करके भी इसके कॉर्नर या फिर एज पीसेस पॉप करने की कोशिश भी करेंगे तो ये पॉप नहीं होगा। Lubricant की वजह से आपको बहुत ज़्यादा स्मूथ फील होगा, बट पॉप होने का तो सवाल ही नहीं है। इसके बाद आपको फाइनली सेंटर कैप्स इसके असेंबल कर लेना है। सेंटर कैप्स मैंने असेंबल कर लिए। इसके बाद आपको ऑपोजिट डायरेक्शन में अच्छे से एक बार फर्मली प्रेस कर लेना है, जिससे पॉप ना हो। एंड हमारा अब क्यूब रेडी है। अब इसको आपको फाइनल यूज करने से पहले पहले अच्छी तरीके से आपको इसको एटलीस्ट एक दो मिनट तक आपको इसको अच्छी तरीके से शफल बोलो या फिर स्क्रैम्बल बोलो कर लेना है, ताकि जो सिलिकॉन ऑयल हमने ऐड किया था, जो एक्सेस होगा वो यहाँ से थोड़ा बाहर निकल जाएगा। उस, उसको आपको निकाल देना है, क्योंकि फिर सॉल्व के टाइम आपके हाथ से स्लिप नहीं होना चाहिए क्यूब। एंड अच्छे से हमने कर लिया। एंड इसके बाद जो शुरू में मैंने आपको कहा था, एक टिश्यू पेपर आपको अलहदा उठाकर रख देना है। इसको अब हम यूज़ करेंगे फाइनल हमारे क्यूब को आउटर क्लीन करने के लिए। एंड आपको अच्छे से क्लीन कर लेना है। अब हमारा क्यूब यहाँ competition लेवल पे रेडी है। जस्ट चलिए अब मैं लैपटॉप लाता हूँ, लैपटॉप पर भी एक सॉल्व हम करके देखते हैं। एंड लैपटॉप मैंने ला लिया, चलिए ये वाला स्क्रैम्बल हम ट्राई करेंगे।
एंड ये आप देख सकते हैं क्यूब का परफॉर्मेंस आपके सामने है, मुझे कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है। तो आप भी सेम प्रोसेस फॉलो करके अपने Cubelelo Drift को इस लेवल का स्मूथ एंड फास्ट बना सकते हैं। तो ये थी आज की वीडियो, आई होप आप लोगों को पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अगर आप कॉम्बो इसका परचेस करना चाहते हो वहां से आप इसका कॉम्बो परचेस कर सकते हैं। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।